आज हम आप सबके लिए लेक्याए हैं UKG Class Slabes 2021 Maths में हमें बच्चों को Basic Slabes क्या-क्या करवाना है वो आज हम आपको पताएंगे जो हर स्कूल के बच्चे सीखते हैं Basically, Counting 0 to 200 तो हमें Counting 0 से स्टार्ट करके 200 तक सिखानी हैं बच्चों को बच्चे को औरली भी बोलना भी आना चाहिए साथ की साथ और लिखना भी आना चाहिए ना कि बच्चे कई बच्चे हमने देखी हैं सेम जो Right Right करते रहते हैं बट वो बोलते नहीं हैं जब तक बच्चे को बोलना नहीं आएगा तो उसको वर्ड की पहचान बिल्कुल भी नहीं होगी आप कितनी भी कोशी कितनी बार भी उसको लिखवाएं पर जब तक बोल के नहीं सीखेगा वो आगे नहीं बढ़ेगा Reverse Counting Reverse Counting होती है उल्टी गिंतियां जैसे 100 से होती है हमारी 0 तक UKG क्लास में हमें 100 से लेके 0 तक उल्टी गिंतियां सिखानी हैं जैसे 199,98 ऐसे Numbers Name 1,2,20 तो Numbers Name कौन से होते हैं हमारे O,NE1,T,W,O,2,T,H,R,W,3 ऐसे आपको 1 से लेके 20 तक सिखाने हैं प्लेज इससे आगे ज़्यादा बच्चे को ना बढ़ाएं इननी की बार बार रिविजन करवाते रहें ताकि उसका basic बिल्कुल ही स्ट्रोंग हो जाए Tables 2 से 6 तक ज़्यादा ना करवाएं 6 तक ही उसको बहुत अच्छे से करवाते रहें Summs of Add KG क्लास में हम बच्चों को Add के सम करवाने जरूरी होते हैं इसमें से देखें ऐसे इस टाइप में आप करवा सकते हैं बच्चे को Summs of Subtract जो होते हैं माइनस किसं जो गठा किसं बोलते हैं हिंदी में उनको तो ये इसे ऐसे, ज्यादा बड़ी रकम के बच्चे को ना दे, बच्चा भी छोटा है, वो कन्फ्यूज हो जाएगा, छोटे वाले भी भूल जाएगा, बड़े के चक्कर में तो प्लीज, छोटे ही दीजिए, उसको बेसिक अच्छे से करवाईए उसका, जंबल टेबल, जंबल टेबल आपको बस जैसे 6 तक उसकी टेबल हुई है, तो उसके कोडिंग वहीं तक करवाना है, ज्यादा ना कराएं, देखें, ऐसे होते हैं जब टेबल, टू, थ्री जा, टू, थ्री जा कितना होता है, 6, आप ऐसे ही साइड में लिखें, उसको दीजिए, और इसको ये वाला जो पोर्षन होता है, बचा खुद लिखें, what comes after, between, before, 1 to 200 तक, आपको जो कांटिंग होती हैं, इसमें ये वाले भी डालना है, साथ की साथ बच्चे की लगातार इसकी प्रैक्टिस होने बहुत जरूरी होती है, missing number, 1 to 200 तक, 200 तक आप missing number दे सकते हैं, कोई भी लाइन उठा के क नहीं से भी आप दे सकते हैं, पहले तो starting 1 से ही कीजिए, 1 से पहले 100 तक करवाईए, फिर उसके बाद, 100 से लेके 200 तक करवाईए, डिक्टेशन, डिक्टेशन बहुत ही main part होता है, हर subject के लिए, जैसे math में हो गया, math में आप बच्चे को कोई number बोलिए, जैसे 101 से लेके 200 तक counting है, उसमें आप कोई भी बच्चे को number बोलिए, और बच्चा वो write करके दिखाएगा, like this, जैसे हमने बोल दिया, 57, तो बच्चा नोटबुक के उपर खुद नोट करे, 57 क्या होता है, okay friends, please like my channel and subscribe, thank you